कहानियों को संसार में सुनी अलिफ लैला सीरीज की तीसरी कहानी दोस्तों ये कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पर हमारी पिछली कहानी खत्म होई थे अगर आपने पिछली कहानिया नहीं सुनी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है आप सुन सकते हैं तीसरी कहानी है किस्सा तीसरी बूढ़े का जिसके साथ एक खचर था आईए सुनते हैं तीसरी बूढ़े ने कहना शुरू किया हे दैत्य समराथ ये खचर मेरी पत्नी है मैं वैपारी था एक बार मैं वेपार करने के लिए परदेश गया था जब मैं एक वश बाद अपनी घर लोट कर आया तो मैंने देखा कि मेरी पत्नी एक हपशी गुलाम के पास बैठी हुई हास विलास और प्रेमालाप कर रही है ये देखकर मुझे अतियन ताश्रे हुआ और क्रोध हुआ और मैंने चाहा कि इन दोनों को धंड दू तब ही मेरी पत्नी एक पात्र में जल ले आई और उस पर एक मंत्र फूख कर उसने मुझ पर अभी मंत्री जल छिड़क दिया जिससे मैं कुत्ता बन गया पत्नी ने मुझे घर से भगा दिया और फिर अपने हास विलास में लग गई मैं इधर उधर घूमता रहा फिर भूख से व्याकुल होकर एक कसाई की दुकान पर जा पहुँचा और उसकी फेकी हुई हड़िया उठा कर खाने लगा कुछ दिन तक मैं ऐसा ही करता रहा फिर एक दिन कसाई के साथ उसकी घर पहुँचा कसाई की पुत्री मुझे देखकर अंदर चली गई और बहुत देर तक बाहर नहीं निकले कसाई ने कहा तू अंदर क्या गर रही है बाहर क्यों नहीं आती लड़की बोली मैं आपरिचित पुरुष के सामने कैसे जाऊ कसाई ने इधर उधर देखकर कहा कि यहां तो कोई आपरिचित पुरुष नहीं दिखाय देता तू किस पुरुष की बात कर रही है लड़की ने कहा यह कुटधा जो तुम्हारे साथ में आया है तुम्ही इसकी कहानी मालुम नहीं है यह आद्मी है इसकी पतनी जादू करने में पारंगत है उसी ने मंत्र शक्ती से इसे कुटधा बना दिया है अगर तुम्हे इस बात पर विश्वास न हो तो इस दे को छोड़ दे और अपने पूर रूप में आ जा उसका इतना कहते ही मैं दुबारा मरुष्य के रूप में आ गया और लड़की फिर पर्दे के अंदर चली गई मैंने उसका उपकार माना और कहा हे बाग्यवती तुने जो मेरा उपकार किया है उससे तुझे लोग पर लोग का सतत सुख प्राप्त हो अब मैं चाहता हूँ कि मेरी पत्नी को भी कुछ ऐसा ही दंड मिले ये सुनकर लड़की ने अपने पिता को अंदर बुलाया और उसके हाथ थोड़ा अभी मंतरी जल बाहर पिजवा कर बोली तुझे जल को अपनी पत्नी पर शड़क देना फिर तुझे जो भी दे देना चाहे उस पशु का नाम लेकर स्त्री से कहना कि तुझे हो जा वो उसी पशु का देधारन कर लेगी मैं उस जल को लेकर अपनी घर गया उस समय मेरी पत्नी सो रही थी इससे मुझे काम करने का अच्छा मौका मिल गया मैंने अभी मंत्री जल के कई छीटे उसकी मूँ पर मारे और कहा तु इस तरी की दे छोड़कर खचर बन जा वो खचर बन गए तब से मैं इसे इसी रूप में साथ लिये गुंता हूँ शेहरजाद ने कहा बाशा सलामत जब तीसरा वृद अपनी कहानी कह चुका तो देते को बड़ा आश्चर हुआ उसने खचर से पूछा कि क्या ये बात सच है जो ये बूड़ा कहता है खचर ने सिर हिला कर संकेत दिया कि ये बात सच्ची है तत्पश्चाद देते ने व्यपारी के अपराद का बचा हुआ थिहाई भाग भी शमा कर दिया और उसे बंधिन मुख कर दिया उसने व्यपारी से कहा तुम्हारी जान आज इनी तीनों वृद जनों के कारण बची है यदि ये लोग तुम्हारी साहता ना करते तो तुम आज ही मारे गए थे अब तुम इन तीनों के प्रती करतग्यता प्रकट करो ये कहने के बाद दैते अंतर ध्यान हो गया व्यपारी उन तीनों के चरणों में गिर पड़ा व्यपारी भी घर लोटाया और हसी खुशी अपने प्रेजनों के साथ रहकर उसने पूरी आयूब होगी शेहजाद ने इतना कहने के बात कहा मैंने जो ये कहानी कही इससे भी अच्छी एक कहानी जानती हूँ जो एक मचवारे की है बात्षा ने इस पर कुछ नहीं कहा लेकिन दुनियाजाद बोली बैन अभी तो कुछ रात बाकी है तुम मचवारे की कहानी पर शुरू कर दो मुझे आशा है कि बात्षा सलामत उस कहानी को सुनकर प्रसंद होंगे शेहरयार ने वो कहानी सुनने की भी हामी भड़ दी उसके बात शेहरजाद ने मचवारे की कहानी इसी परकार कहना आरंप किया आप सुन रहे थे अलिफ लेला सीरीज की तीसरी कहानी अगली कहानी सुनने के लिए अगला वीडियो देखे अगर आपको यह कहानिया पसंद आई हो तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करकर आप हमें बता सकते हैं और भी कहानिया सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब बरें मिलेंगे अगली कहानि के साथ धन्यवाद